Welcome back. आप देख रहे हैं Siyasat mana hai. हमारे साथ हैं आज Deputy convenor Farooq Sattar साहब, जिनसे हम अब बात करने की कोशिश करेंगे। MQM को तंग कर लिया, MQM की इंटरनल तंजीमी बुनियादों को शायद हमने छूने की कोशिश कर ली। आ, अब हम बात करेंगे इनकी आइडियोलॉजी पे कि ये भाई हैं प्रोग्रेसिव, हैं जमहूरी या फिर नहीं है। और पहला सवाल सबसे बड़ा Farooq Sattar साहब आप लोगों से ये बनता है कि जब गुस्सा आता है आप लोगों को तो भाई डस्टबिन में गई है जमहूरियत, मुहिब वतन, जनरल्स, अट्ठानवे फ़ीसद गरीब, ये कोई सवाल होता है पूछने वाला? ये पता है क्या है? ये आपने एक वो ten point resolution manifesto type सवालात किए थे इसके अंदर, पंद, प, हाँ सत्रह सवाल मेरे पास हैं कहीं सत्रह।
सत्रह सवाल थे ना। हाँ। हम्म हम्म।
आप ग्यारह मई को सवाल पूछते हैं और उनमें से ये दो सवाल थे कि क्या इन ममालिक, यानी कि पहले आपने उन ममालिक का हाँ या ना सवाल पूछा, थोड़ा सिंपलिस्टिक मेरे ख्याल में, लेकिन खैर पूछा, ये स्पेन और यूएसए में जब दहशतगर्दी होती है तो ये लोग क्या करते हैं, क्या ये साथ खड़े होते हैं या अलहदा होते हैं, तो सबको हाँ कहना चाहिए था। आ, फिर एक सवाल पूछा कि क्या इन ममालिक की अवाम ने वहाँ रूनुमा होने वाले दहशतगर्दी के वाक़यात या फिर अचानक होने वाले इंतहाई अहम और हसास वाक़यात पर अपने अपने मुल्क की मुसल्लह अफवाज, हसास इदारों और उनके सरबराहों की बरतरफी या उनके ख़िलाफ़ एक्शन लेने का मुतालबा किया? ये आप सवाल कर रहे हैं। अब इस सवाल से एक मतलब बनता है, वो ये कि भाई इस वक्त आप फ़ौज के पीछे खड़े हो जाएँ, ये अच्छा सवाल है। अब इसके बाद एक सवाल आता है सर कि क्या हमारी मुसल्लह अफवाज और हसास इदारों को मुल्क के अट्ठानवे फ़ीसद गरीब और मुतवस्सित तबके का साथ देना चाहिए या फिर जागीरदारों, वडेरों, सरदारों और बड़े बड़े सरमायादारों का साथ देना चाहिए? सर ये ग्यारह मई को आपने किया, दो मई को हमारे इन बेहतरीन इदारों के पता चला कि पाँच साल से दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द जो है वो एबटाबाद में बैठा हुआ है और उसको अमरीका आके मार के लेके चला गया, और इसके बाद काफ़ी प्रेशर था आर्मी पे। तो आपकी रिएक्शन ये आई कि भाई इनको बरतरफ ना करो, और वो शायद सही हो या गलत हो, मैं तो कोई नहीं होता कहने वाला, प्रॉब्लम में आ जाऊँगा। या दूसरा ये था कि भाई अब इतना गुस्सा है ना आप लोगों में, तो आप बस हमारा साथ दें और इन सारे वडेरों, जागीरदारों, इस डेमोक्रेटिक डिस्पेंसेशन को आप लात मार बाहर करें। पहला सवाल, इस सर्वे के रिजल्ट क्या है?
देखें, सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि बहुत जल्द पाकिस्तान में मरात याफ्ता, मौरूसी और वडेरों की सियासत का ड्रॉप सीन होने वाला है। नविश्ता दीवार जो है वो उसको जो इस वक्त हुक्मरान तबका उसको देख लेना चाहिए। और जब मैं हुक्मरान तबके की बात करता हूँ तो उसमें जहाँ वडेरों और जागीरदारों की बात करता हूँ, उनमें उन ताले आज़मा जनरलों की भी बात करता हूँ जिन्होंने मुहिम जोइयाँ की, एडवेंचरिज्म किया और अपने ही मुल्क पे बार बार कब्ज़ा किया।
फौज करेगी
तो हम तो दो फ़ीसद मरात याफ्ता तबके में उन सबको शामिल करते हैं, उसमें तो हमने कोई जो है ना उनको उनकी देखें,
मुहिब्बे वतन जनरल।
ये मैं इसीलिए मैं बताना चाह रहा हूँ कि इसको समझने की कोशिश करें। अब पाकिस्तान के हुक्मरानों को, दो फीसद मरात याफ्ता तबके को पाकिस्तान में जो ये इनकलाब आ रहा है, जो कि बिल आखिर ख़त्म होगा बैलेट पर जाकर अगले इंतखाबात में, अगर उसके लिए रास्ता नहीं दिया, उसी तरह जो सिलेक्टिव डेमोक्रेसी चल रही है पाकिस्तान में, डेमोक्रेसी है ही नहीं। ये उस कॉन्टेक्स्ट में आप ये समझते हैं कि हम
लेकिन मुहिब वतन जर्नैल क्यों फारूक साहब, ये कोई प्रोग्रेसिव?
देखें देखें मुहिब वतन जनरल अगले इंतखाबात अगर फेयर और फ्री ना हुए, साफ़ और शफाफ ना हुए, और उस नहीं, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, तो फिर लोग अब मार्शल लॉ का ना दावत देंगे ना उसका इंतज़ार करेंगे, बल्कि लोग अगर पाकिस्तान की आबादी 18 करोड़ है, 19 करोड़ है या 20 करोड़ है, 2 करोड़ से ज़्यादा लोग इस्लामाबाद की तरफ धरना देंगे, इस्लामाबाद की सड़कों पर बैठेंगे और मिस्र वाला, लीबिया और ट्यूनिस वाला जो है वो देखें, नहीं नहीं ये है,
तो फिर आ जाए मार्शल लॉ। बीस ये नहीं हो सकता, माजरत फारूक साहब, लेकिन ये बीसवीं तरमीम के बाद तो अब गैर शफाफ इलेक्शन हो नहीं सकता ना।
नहीं नहीं ऐसा नहीं है। देखें, बीसवीं तरमीम में भी पाकिस्तान के अवाम ने 2008 में जिन सियासी जमातों को वोट दिया है वो तो वही जमहूरियत चलेगी ना। तो फिर शिकवा कैसा जब आप ही ने लोगों को मुंतखब करके भेजा और जिन लोगों को भेजा है, अब आपके पास एक और चॉइस आ रही है। मैं तो अपने लोगों से ये भी कह रहा हूँ कि अगर हमारी पॉलिसियाँ भी गलत हैं और सही नहीं हैं और हमने भी मिडिल क्लास की Siyasat का हक अदा नहीं किया है, तो पाकिस्तान में इंतखाबात एक मौका होता है। आइंदा वर्कर्स को वोट दें, वर्किंग क्लास से ताल्लुक़ रखने वालों को वोट दें, आम पाकिस्तान को, पाकिस्तानी को असेंबली में, असेंबली में पहुंचाएं, मीडिया अपना किरदार अदा करें। खुदा की कसम, अगर इलेक्शन से पहले civil society, non government organisation, जितने सहाफ़ती इदारे हैं, अगर ये रैलियां निकाल के तमाम प्रेस क्लब्स पे जो बड़े शहरों के हैं, वो चौधरी शुजाअत साहब, जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब, इमरान खान साहब, सारी और Altaf hussain साहब और असफंदियार वली साहब, सबसे ये डिमांड करें कि हम क्यों वोट डालें, पैंसठ सालों से हम ये कर रहे हैं, आप हमें तब्दीली की क्या ज़मानत देते हैं।
जी जी
हम ये देखना चाहते हैं कि हमारे, देखिए हमारे, नहीं नहीं मैं कह रहा मैं कह रहा हूँ हमारे दर हमारे दरमियान में से लोगों को मुंतखब कराएं, एक आम आदमी को मुंतखब कराएं।
इमरान खान साहब तो बहुत ज़मानतें दे रहे हैं, जमात दावा के जलसे पे, दिफाए पाकिस्तान के जलसे पे उनके मैसेजेस भी पढ़े जाते हैं। जी
मौरूसी Siyasat जिसने की है साठ सालों में उसको मुस्तरद कर दें।
उनका जवाब ये होता है सर ये नज़रिया ज़रूरत के तहत यही कोई Siyasat है भाई, इसको बर्दाश्त करो।
लेकिन नज़रिया ज़रूरत पर ही तो आके आप पहला कंप्रोमाइज़ करते हैं, तो फिर आपकी आइडियोलॉजी, आपका पॉलिटिकल प्रोग्राम नहीं, हमने किसी वडेरे को, हमने किसी किसी मौरूसी, हमने नहीं नहीं देखें मुईस यार, तुम कैसी बातें कर रहे हो, तुम तो पढ़े लिखे हो मेरे भाई, तुम तो समझदार आदमी हो।
फारूक साहब आपने भी तो नज़रिया ज़रूरत के तहत हुकूमत छोड़ी, उसके तहत पकड़ी, आप उनके साथ बैठे हैं सर।
तुम मुझे अगर चॉइस दोगे वडेरों की तो मैं तो वडेरों के साथ Siyasat करूंगा और सर तो नहीं, इसलिए वो तो आपने इलेक्शन के बाद, मैं तो इलेक्शन से पहले आपको कोस रहा हूँ कि आप इलेक्शन से पहले अपना राइट, अपना हक आए नहीं, उनका रास्ता रोकें, मुझे चॉइस अच्छी दें।
एग्जैक्टली, ज़रूरत के तहत। ओके ओके, ताकि वो आए ही नहीं। ठीक ठीक
और मेरे अंदर भी जो आप समझते हैं कि सही लोग नहीं हैं और मुझसे अगर बेहतर उम्मीदवार इस शहर में कहीं पर मेरी भी कोई इजारादारी नहीं है, मोनोपोली नहीं है।
जी।
अल्ताफ़ भाई की कोई बहन भाई मामू चचा फूफी फूफा मामू मुमानी कोई आज तक जो है ना बराह रास्त इलेक्शन में आया तो इसका मतलब यह है कि हम मौरूसी Siyasat को प्रैक्टिकली हमने मुस्तरद किया है।
Which is very good very good ठीक। लेकिन इस वक्त नज़रिए पे फारूक साहब आपकी और मुस्तरद करने के लिए आपको फ़ौज भी कबूल है?
वडेरा जागीरदार कोई बड़ा सरमा, हमने ये कब कहा? हम तो सिर्फ ये फ़ौज को दावत दी है अगले इलेक्शन में जब वो इंतखाबी ज़िम्मेदारियों पर मुकर्रर होंगे तो ये जो रिगिंग होती है अंदरून सिंध में, जिस तरह वहाँ पर जहाँ ऑब्जर्वर्स नहीं जा सकते पाकिस्तान के रिमोट इलाकों में, जहाँ अगर पहली बार बिल्ली के गले में घंटी बांधने के लिए किसान हारी दही इलाकों की माएँ बहनें हिम्मत करेंगी, हौसला करेंगी, जो हौसला उन्हें मीडिया ने दिया है, जो हौसला उन्हें
सर ये किस आप कहते हैं कि फ़ौज मूव इन करती है जब इलेक्शंस हो रहे होते हैं तो वो मैन करती है पोलिंग बूथ्स को, उसके हवाले से आपका ख्याल था?
देखिए मैं ये कह रहा हूँ कि उसकी जो भी जिम्मेदारियाँ पोलिंग बूथ के बाहर, पोलिंग स्टेशन के बाहर तक की होती है उसकी जिम्मेदारियाँ ना, उस जिम्मेदारियों में इस बात को इंश्योर करें कि कि फेयर इलेक्शंस हो।
जी जी। के फेयर इलेक्शंस हो।
और फेयर इलेक्शंस में फेयर इलेक्शंस में फेयर इलेक्शंस में केयर टेकर हुकूमत को भी जो जो जाहिर है कि अब सबके कंसेंसस से बनेगी, फ़ौज हो, रेंजर्स हो या पुलिस हो, ये जो मौसर जो कानून का जो ये जो जो लॉ एंड ऑर्डर है उसके लिए उनके साथ जुल्म नहीं होना चाहिए।
सही, आपका ये सवाल, इस सवाल से ये मकसद नहीं था कि आओ यार इस निज़ाम को जी जी
अगर कोई हारी और किसान इलेक्शन में हिस्सा लेता है तो उसकी फैमिली को उसकी फैमिली को नहीं लेना पड़ेगा।
ठीक, नहीं होना चाहिए। और वो नहीं लेगा हिस्सा ना फारूक साहब,
पाकिस्तान के पास वक्त नहीं है, लेना पड़ेगा।
बिरयानी खिलाएगा वडेरा, वडेरा जीतेगा।
ये ड्रॉप सीन अगर वडेरों की मरात याफ्ता तबके की और मौरूसी Siyasat का ड्रॉप सीन नहीं हुआ अगले इलेक्शन में, खुदा ना करे पाकिस्तान का ड्रॉप सीन हो जाएगा। ये जो कुछ बलूचिस्तान में शोरिश हो रही है ये सिर्फ अगले इलेक्शन का इंतज़ार कर रही है।
जी।
अगर उस इलेक्शन में भी
आप समझते हैं बलूचिस्तान के अंदर इलेक्शन के अंदर पार्टिसिपेशन होगी?
नहीं होगी ना, यही तो मैं कह रहा हूँ, अगर वो अगर उसके लिए राह हमवार ना की गई, वहाँ से सिलसिले को ना जोड़ा गया, जो आखिरी मौका था, दो कमेटियाँ थी, एक सियासी एक आईनी, जो जिसमें फिर आसमा जहांगीर भी गई थी वहाँ पर बलूचिस्तान में, जब बुगटियों के जो, जो घर पे उसके हमला हुआ था मुशर्रफ के ज़माने में, हमने मुशर्रफ की इस पॉलिसी से अगर हम हम फ़ौज के इतने दाई और अलम्बरदार होते और वो हमारा उसूलों पे उनके साथ कुछ इत्तेफाक था, जो उनके साथ नुकाती एजेंडा था।
जी जी।
बलूचिस्तान पे एक साल अल्ताफ़ भाई ने ऑपरेशन को रुकवाया है। खुदा की कसम 2005 में ऑपरेशन हो जाता, 2006 जनवरी में, वरना 2005 जनवरी में ये ऑपरेशन हो रहा था। ये MQM ने रुकवाया था एक हलीफ जमात होने के नाते से। फिर हमें रोक दिया गया, हम एक फैक्ट फाइंडिंग मिशन लेके जा रहे थे, अयाज आमिर उसमें शामिल थे, उसमें फिर आसमा जहांगीर हमारे साथ चलने के लिए तैयार थी, नजम सेठी उसमें हमारे साथ। ये वो लोग हैं शायद जो कि
ये वो रोशन ख्याल लोग हैं जो आपके ऐसे जलसे देख के बहुत खुश हो जाते हैं, सही, लेकिन फिर उनको शक पड़ता है जब जब ऐसी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, ये ये फ़ौज वाली चीज़ें होती हैं कि भाई आप तो जब तंग आ गए ना, आप भाई नहीं बोर्ड अब होते हैं ना मोनोपोली खेलते हुए बहुत हार गए या बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई तो बस बोर्ड उठा के फेंक दिया, तो आप वो जो ये तंजीम है, जो सिस्टम है, उसको भी आप रद्द करने के ऊपर कायल हो जाते हैं।
हाँ बिल्कुल। उन हमारा हमारा ऐसे रोशन ख्याल लोगों से सिर्फ ये सवाल है कि वो अपनी अनक्वालिफाइड सपोर्ट हमें भी ना दें, जहां हमारी कमज़ोरियों कोताहियों को देखें हमें क्रिटिसाइज़ करें, हमारे गलत फैसलों को क्रिटिसाइज़ करें, लेकिन वो जो जमहूरियत नवाज जो सिर्फ ये कहता है कि फ़ौजी जर्नलों से इख्तदार जब उन्हें मिले तो वो सारे रियासत के और हुकूमत के इख्तियारात हमें दे दें, लेकिन वो फिर मकामी हुकूमतों के इंतखाबात कराने के रवादार नहीं, वो ग्रास रूट पर डेमोक्रेसी।
जी जी। एक कमज़ोरी के वो बात करें जी, वो यही करते हैं। जी। जी।
क्योंकि देखिए एक कौमी असम्बली में तीन सौ बयालीस नुमाइंदे हैं, सौ सेनेट में चार सौ बयालीस और तमाम चारों सूबाई असम्बली मिला के तेरह सौ चालीस या पचास हैं। सो डेढ़ दो हज़ार में ये पाँच सौ ख़ानदान जो है फिट हो जाते हैं। अब अगर एक लाख काउंसलर यूसी नाज़मीन अगर इलेक्ट होकर आएंगे तो फिर उनके घर से बाहर बात जाएगी, तो वहाँ वो डेमोक्रेसी के रवादार क्यों नहीं?
फारूक साहब, फारूक साहब, ये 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 वाली जो ये वाला जो तरीका है वो फौज को
मैं मैं इन रोशन ख्याल लोगों से बार बार चाहता हूँ कि ये हैमर करें कि, और मेरी आसमा जहांगीर से लंदन में भी ऑक्सफोर्ड में बात हुई थी, उन्होंने कहा बिल्कुल सही कहते हैं। मैंने कहा ग्रास रूट डेमोक्रेसी की बात सिविलियन दौरे हुक्मरानी में करें, वरना फौज तो आके कराएगी इलेक्शन और फिर आप MQM को इल्ज़ाम देंगे कि आप जो है वो फौज का साथ देते हैं। वो अपनी अल्लाह ना करे, अगर ऐसा खुदा अल्लाह ना करे, हम हम सब की ये कोशिश होनी चाहिए, पूरे पाकिस्तान को उठ खड़ा होना चाहिए अगर ऐसा हो तो, ये ऐसा नहीं होना चाहिए।
फौज आएगी क्या आइंदा? आप उठ खड़े होंगे अगर ये होना शुरू हुआ,
बिल्कुल बिल्कुल हम हमारा ये ये लेकिन हम फिर डिवॉल्व डिसेंट्रलाइज्ड एक गैर मरकज़ियत पर मुश्तमिल जमहूरियत चाहते हैं। ये जमहूरियत सूडो, ये शैम डेमोक्रेसी है। मैं तो ख़ुद कहता हूँ जिसमें मैं सब देखें, ये मफरूज़ा पूरी दुनिया में मुझे बता दीजिए, सिर्फ पाकिस्तान की इस जमहूरियत को और ये जो जमहूरियत नवाज 500 ख़ानदान मौरूसी Siyasat कर रहे हैं, सिर्फ इनकी हुक्मरानी को तूल देने के लिए हम नहीं किया, इनकी हुक्मरानी को तोड़ने के लिए मुझे
लेकिन फिर भी आमरियत से बेहतर है या नहीं है? नहीं, इनकी हुक्मरानी से आप कंट्रास्ट करें ज़ियाउल हक को, मुशर्रफ को, एक बेहतरीन डिक्टेटर को नहीं, आप हमारे ही डिक्टेटर्स को हमारे ही सियासतदान के खिलाफ कंट्रास्ट करें, कोड़े खाएं हम लोग, या फिर वो मुशर्रफ साहब का एफसी का पॉलिसी सर, B area A area,
देखिए मैं नहीं कह रहा, मैं नहीं कह रहा, मैं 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 देखें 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 मुझसे ज़्यादा तो कुर्बानियाँ किसी ने दी नहीं है।
जी
इस्टेब्लिशमेंट एजेंसियों को जितना मैंने भुगता है, जितना मेरा मावरा अदालत कत्ल हुआ है, जिस तरह वफादारियाँ तब्दील करा के जो पार्टियाँ बनाई गई हैं, जिस तरह प्रेस, ये तो सब आप देख चुके हैं। मुझे बताया कि इससे ज़्यादा मेरा और क्या इम्तिहान लेना चाहते हैं मेरी जमहूरियत नवाजी का और जमहूरियत से मेरी वफादारी का। मैं तो सिर्फ ये कहता हूँ कि जो जमहूरियत के नाम की माला जपते हैं, जो तस्बीह पढ़ते हैं, जिनका ओढ़ना बिछोना जमहूरियत है, जिनका जीना मरना जमहूरियत है, जो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद के नाम पर जो जमहूरियत जो कायम होती है, जो बेनज़ीर भुट्टो शहीद के नाम पर हो रही है, उनके जो खून है उसको रायगा होने से बचा लो।
जी।
मैं तो सिर्फ ये कहता हूँ, आज जो लाड़काना में, नवाब शाह में बेचैनी, आज जो तख्ते लाहौर के जो सताए हुए हैं लाहौर में, पंजाब में, वो कहते हैं ये कैसी जमहूरियत है कि डॉलर रूपी पैरिटी साठ रुपए पे थी, आज नब्बे रुपये।
सही, ओके।
वो अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ में देखते हैं।
साठ रुपए पे इसलिए थी, इसलिए फ्रीज करके बैठा हो तो स्टेट बैंक खरीदता रहता था। फारूक साहब एक बात बताइए उन रोशन ख्याल लोगों के हवाले से, सर मेरे पास टाइम कम है।
मेरी बात सुने ना, देखें देखें ये कुछ भी हो लेकिन लोगों को तो नहीं बता रहे ये लोड शेडिंग का जो अजाब है, there is a quick fix, it's no rocket science.
जी, मुशर्रफ साहब की वजह से
मैं सिर्फ देखिए मेरी बात सुने, मैं मैं ये मान रहा हूँ कि उनके ज़माने में मंसूबे नहीं बने, लेकिन यार अगर ये गैस आप पावर प्लांट्स को दे दें जो हमारी कौमी गैस है, और फर्टिलाइज़र प्लांट को ना दें, और ये जो मराते हैं इनको आप ख़त्म कर दें, तो मैं समझता हूँ कि आज पाकिस्तान जो है ना will stage a come back as a very बाइज़्ज़त एंड बावकार नेशन एंड कौम in the international community of nations.
सही, ऑलराइट।
ये मैं आपको गारंटी के साथ कह रहा हूँ।
एंड सर आपका ये जो रोशन ख्याल लोग, उसके हवाले से एक सवाल था मेरा रह गया, because you are just very good at explaining yourself.
आप रोशन ख्याल हैं?
हंड्रेड परसेंट, सौ फीसद, हंड्रेड परसेंट अनपोल्यूटेड,
हंड्रेड परसेंट सही। आफिया सिद्दीकी के मामले पे, आफिया सिद्दीकी के मामले पे आपकी क्या राय है, क्योंकि आपने पब्लिकली इनको ओन किया है?
अनडाइल्यूटेड। देखें, अल्ताफ़ भाई ने पिछले जलसे में भी जो बात की, ख़वातीन का जलसा था, कि उसके ख़िलाफ़ जो भी गैर इंसानी सलूक हुआ है हमने उसकी मजम्मत की है, ठीक है, करनी चाहिए।
बिल्कुल करनी चाहिए, कौम की बेटी है आफिया सिद्दीकी।
देखें, कौम की बेटी तो है, मैं किसी पाकिस्तानी को ये कैसे कह दूं अपनी तरफ से मैं उसकी पाकिस्तानियत आ, को मनसूख कर दूं, ये मैं नहीं कर सकता।
फारूक साहब, क्या ये बात गलत नहीं होगी?
मैं अल्ताफ़ भाई ने कहा कि इंसानियत के नाम पे मैं अपील करता हूँ कि उसके साथ गैर इंसानी सलूक को बंद करो, और हम ये समझ समझते हैं कि जो अदालती अमल था उसमें भी शायद इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हुए और इंसानियत के नाम पे उसे रिहा कर देना चाहिए, या कम से कम उसके घर वाले, उसकी वालदा और उसकी बहन ये कहती है कि पाकिस्तानी जेल में पाकिस्तानी जेल में उसे मुंतकिल करना चाहिए, ठीक है ना।
सही, अगर नहीं होना चाहिए बंद, होना चाहिए बंद, बिल्कुल बिल्कुल कदगाने थी, प्रॉब्लम्स थी, मिलने देना चाहिए। लेकिन क्या ये उनको बिल्कुल ठीक फारूक साहब, ये हो सकता है या नहीं हो सकता है अलग बात है, लेकिन क्या ये फराज अल-लिब्बी की जो सेकंड इनकी मैरिज थी वो उससे नहीं थी? क्या ये खालिद शेख मोहम्मद की नेफ्यू से शादी इनकी नहीं थी?
देखिए, मैं I am not privy to all these things, I been hearing this all around, but कोई सीरियस अटैम्प्ट ना अमेरिकन एम्बेसी ने आज तक किया जो वो पॉलिटिकल लोगों से मिलते हैं, ना कोई सीरियस अटैम्प्ट हमारे जो वज़ारत दाखिला या हुकूमत ने किया।
अच्छा सही।
मैंने कई बार कहा है,
क्या ये बात गलत है फारूक साहब कि ये कहना कि जमात इस्लामी ने एक बहुत ही बेहतरीन केक बेक कर दिया था आफिया सिद्दीकी के नाम पे और आप उसको उस तरफ जाने नहीं दे सकते थे, लिहाजा आपने भी ओनरशिप ले ली?
देखें, ये अगर एक गैर इंसानी सलूक किसी के साथ भी हुआ, फ्लॉगिंग हुई थी, एक लड़की को स्वात में कोड़े मारे गए थे, हमने उसके लिए एक बहुत बड़ा शो किया, तो क्या वो जमात इस्लामी या किसी लिबरल, देखें देखें ड्यूटी ना, तो इसका मतलब हमारी तो जो जिम्मेदारी हम समझेंगे, जो चीज़ हमारे ज़मीर पर प्रिक करेगी हम उसको रिस्पॉन्ड करेंगे, चाहे वो आफिया सिद्दीकी हो, चाहे वो फ्लॉगिंग का कोड़े मारने का वाक़या हो, या वो बलूचिस्तान के अंदर जो मस्शुदा लाशें मिली थी, हमने उनके लिए भी जो है वो रैलियाँ निकाली हैं।
जी बिल्कुल नहीं sir, that was your duty. जी जी जी
इसी तरीके से ड्रोन अटैक में जो कोलैटरल डैमेज हुए हैं, और जब तक ड्रोन अटैक की पॉलिसी को हुकूमत पाकिस्तान उसको जस्टिफाई नहीं करती, वाज़े नहीं करती, तो हम भी ये समझेंगे हमारी सॉवरेनिटी की खिलाफ वर्जी हो रही है।
वाज़े ना करें जी। मेरे पास एक एक मिनट रह गया
और कहाँ ट्रस्ट डेफिसिट है अमेरिका और हमारे दरमियान की ड्रोन हमले हो रहे हैं।
जी,
अगर हम वॉर ऑन टेरर पे अलाई हैं तो हमारे दरमियान ये ट्रस्ट डेफिसिट ही नहीं होना चाहिए।
होना ही नहीं चाहिए। लेकिन सर फिर सच बोलने की प्रॉब्लम नहीं रह जाती, हम अपनी आवाम से सच बोलना नहीं चाहते, आप लोग भी, हमारे सारे सियासतदान।
तो मैं तो यहाँ बोल रहा हूँ ना, मैं तो बोल रहा हूँ, मैं अपने हिस्से का तो सच बोल रहा हूँ, लेकिन बात यह है कि अब अवाम दूसरी सियासी हुकूमतों जमातों को भी कहे कि वो भी सच बोल के ज़रूर।
ठीक सही, हमारे पास एक मिनट रह गया फारूक साहब, सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ। अगर अगला इलेक्शन सही से हो जाता है, इनकलाब के ध्यान पे हम नहीं खड़े होते, इफ़ ऑल गोज़ वेल, आप किस तरह के पाकिस्तान के अंदर बिलीव करते हैं? What is the future of Pakistan? Is this, where do you see it? ये जमातुद्दावा, जमातुद्दावा नहीं तो दिफाए पाकिस्तान और बिल्कुल दूसरी एक्सट्रीम के बीच का पाकिस्तान, कहाँ का पाकिस्तान?
देखें, दिफाए पाकिस्तान का जो तरीका, ये जो दिफाए पाकिस्तान काउंसिल तजवीज़ कर रही है, ज़ाहिर हमारे बड़े तहफ़्फ़ुज़ात है उसमें, लेकिन दिफाए पाकिस्तान मकसद एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार पाकिस्तान।
माशी तौर पर अगर आज कोई मुल्क आज़ाद और ख़ुद मुख्तार नहीं है तो उसकी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी की ज़मानत कोई दुनिया की ताकत उसे नहीं दे सकती है। तो हम पाकिस्तान के लोगों को अपने पैरों पर खड़ा करना चाहते हैं, उन्हें एम्पावर करना चाहते हैं।
टैक्स करेंगे लोगों को,
बिल्कुल टैक्स करेंगे। जो नौ फ़ीसद हमारा G D tax G D P ratio है, वो इस्लामी मुल्कों, हमारे जो पड़ोसी ममालिक हैं, जो तरक्की पजीर ममालिक है, थाईलैंड, फ़िलिपाइन, अब उनसे भी हमारा कम है। हमें वहाँ पर थोड़ी सी गैरत आनी चाहिए। और पहला जो टैक्स हम करेंगे लोगों को, वो उनके मुनाफों पर, उनकी आमदनी पर करेंगे, डायरेक्ट टैक्स, क्योंकि पाकिस्तान में इनडायरेक्ट टैक्स की शरह 65 है। आपने लोगों को बहुत ज़ेर बार किया है, बक पास की हमेशा लोगों के ऊपर। अब हमें डायरेक्ट टैक्स की वसूलियाबी को 50 फ़ीसद से ऊपर ले जाना है। और जिस दिन ये हो जाएगा, ये इस्तिस्ना जो आईनी है बड़े वडेरों और जागीरदारों को, मरात याफ्ता तबकों को, उनकी आमदनी, उनके मुनाफों पर यह ख़त्म होगा, तो मैं अपने हिस्से का जो मेरे ताजिर हैं Karachi में, जो ट्रेडर्स हैं, फिर उनको मैं सेल्स टैक्स से वीएटी की तरफ ले जाने के लिए मैं उनसे कहूँगा कि अब वक्त आ गया है कि हमें भी लाहौर के ताजिरों को, फैसलाबाद के ताजिरों को और Karachi के ताजिरों को, फिर अपने वोटरों को मैं उनको भी ये कॉल दूंगा।
आपके वोटरों को जी,
लेकिन वो वो
लेकिन उससे पहले बस मैं टैक्स दूं और आप टैक्स दें और बाकी सब लोग चोरी करते रहें।
हाँ, ये चोरी कर रहे हैं, इसीलिए मैं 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 नहीं मैं मैं एक रोड मैप बनाना चाहता हूँ।
ताजिर भी तो चोरी कर रहे हैं सर, साठ। सही,
मैं ये नहीं कह रहा हूँ, उस रोड मैप को आप मेरे से मज़ाकरात कर लें। मैंने एक तजवीज़ दी है, चाहे बैनुल अक़वामी मालियाती इदारे भी उसमें गवाह बन जाएँ, शामिल हो जाएँ, मीडिया आ जाए, सारी सियासी जमातें इलेक्शन से पहले बैठ कर पाकिस्तान की माशी पॉलिसी बना दे, जिसकी हुकूमत बने वो माशी पॉलिसी उस पर अमल दरामद होगा। और उसमें ये जो टैक्स की नफाज है, अगर एग्रीकल्चर, बड़े एग्रीकल्चरिस्ट की आमदनी पर टैक्स बाद में लगाएं, लैंड रिफॉर्म्स बाद में करें, कोऑपरेटिव फार्मिंग बाद में करें, लेकिन एक रोड मैप बना के उस पर साइन कर दे कि पाँच सालों में ये होगा, तो मैं पहले जो आप जहाँ से शुरू कर रहे हैं मैं वहाँ आपका साथ देने के लिए तैयार।
ठीक,
बहुत शुक्रिया, thank you very much.
बहुत शुक्रिया Farooq Sattar साहब, thank you very much sir. हमारे साथ थे Farooq Sattar, deputy convenor of the MQM. आपको हमारा शो कैसा लगा, Facebook dot com slash Siyasat पर जाके आप कमेंट कर सकते हैं, शो को फिर से देख सकते हैं। You can join the debate. Thank you very much for watching.